मेरो रौत हट यूट्यूब चानल हेर्रा बशिरन भैका सम्पूर्ण सिर्षक चाथी अरू तथा विद्धियार्थि भाईवने अरलाई नमस्कार रहर्दिक स्वाधत गरताछु एक महिला क्रांटी कारी व्यक्तित्तो योग माया को आमी जीवनी लेर उपस्थित भाईगा छों उन्हें एक धार्मिक आध्यात्मिक तथा सामाजिक व्यक्तित्तो उन्हें उनको समात परिवर्तन गरने सैली अन्दलन को सैली अनुठ रहे कल अध्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात् खिरन भएको छा, योगमायाको तस्विर होयो, इनाई ब्यक्तित्तोग आमी जीवनी शुरू करना गही रहेका छूं, अब आमी अगाडी बढ़ दाछूं चैनल सब्सक्राइब भर्ण भएको छाइडवनी किर्पया, मेरो रोहतोर यूटूब चैनललाई सब्सक्राइब गर्दी नौनाकलाईगा आर्धी कन्रोल गर्लाचू, अब शुरू करूं योगमायाको जीवनी योगमाया सामाजीक सास्कृतिक परिवत्तनको पच्छे मावाज उठाउने प्रेरनादाई महिला, और इनी महिला विवेदर सामाजी विवेदर अन्ते गराउने ये क्रांदीकारी महिलाका रुपासमेर परेचेछा रानाकालिन कठोर समय मापनी इनकुय संगर्षा लाई निके महतोपूर्ण रुपाले ने गरेंचा तसार्थ पनी इनी येवडा प्रेरनादाईक महिलाका रुप मा रहेके छें प्रनादाईक उत्प्रेरक नेपाली महिलाओन योग मायाका जन्मा विक्रमसमत 1924 मावएको थियो नेपाले डानाक सिमले गाओं जुन बोजपूर जिल्लाम परताछा तेहां इनी जन्मिये की थिन पिता शिरलान ने उपाने रा आमा चंद्रकला ने उपाने को प्रथम संतान का रुप मा इनी जन्मिये की थिन विक्रमसमत 1924 असार्ण वाइशगते अरुण नदीमा जल्समाधी गर रहें ले आपनो जीवन परत्याग गरे की थिन अर्था द यस्ति योगमाया अन्दोलन को उनको योसो रूप साचे अईले अमिल्दो लागे पनी तेहरको लागी साचे ने क्रांतिकारीने मानें जिवन इनको बालेकाल शिछादी छाय कुरालव साथ भर्षे का मेर मा बिवाहा बालेको थियो इनको दू भर्ष पची बिधुवा बालेकी थिन श्रीमान चिन्न न पाउँ दे शमाध को ओ आस्पार कायरन सामाजीकला मान्सीक यातना बालेकी इनले इनले 14 बर्षम में गर्हम बसे कि थिन, सासुर नंदको प्रताड़ना सहना नसके पची मायता आये कि थिन मायता मा पन उपेचित भाये पची इनमा विद्रहको चेतना विकास भाये को थियो इनले पुनर विवापन करें विद्रहली सिछा बाटे इनि बंचीत रहे कि थिन, सु अनुभाब्र शुचाईका माते इनले विभारी ज्यान आसिल करें जाहें, कि त सर्क आमाद्यमा देन में सामाजिक रा आध्यात्यम व्लीकास गरते है तरल दोकाम काता हमाधारी mo ऐत्षीब का लिक्तुक। इना पुनर वियोहागर आसाम गयार पुनर वियोहागर शैवसिंग संतान पनी जन्मेगो थियो तेहें अध्यात्मिक ब्यक्तितोगुरूपन धार्मिक ब्यक्तितोगुरूपन इस्थापना वहिंद्र तपष्यागर्नी नियन जनमधलनाई उचित मान रहेनी आसा माटब फर्किन और नेपाल आर दिछ्छा इनली चैन्दीर सन्याशी बनिशत्वेकुरूपन अल्पहार बाइर तपशयागरिन निके कठोर तपशयागरिन तो कठोर तपशयागरनुको एक महत्रा उद्ध्याश्या चे हैं लोब्र मोहवाट मुक्ते उद्ये शमास्थ अधर को चाहाना थिए जात्टिये बिवेतर लंगिक बिव्यत को इनी कट्टर बिरोधी थियें दास प्रथा सती प्रधा का विरुद्धम आवाज उठाएं इनले बाल विवधा को विरुद्ध गरने करें स्वेचिक विध्वा विवधा को समर्थन गर्थें मने ततकाले नियाई परिपाटिको बने विरुद्ध खुले रे विरुद्ध गरें शुआशुद मानव सबेता को कलंको वने इनको दार्ना चे इनको कुटिमा शुआशुद बर्जित थियो शुआचित गरनव पाइदा इन तो दली धरुकन इनका भक्त का रुपमा थिये शत्य धर्म को बेछा मागने पठायेके थिये तो आशुआशन पूरा आउं नभए पचे इनले अगनी समाधी लिने निर्मे गरेके थिये अगनी समाधी को गोष्णा करें तो 244 बड़ी बेटी अरले शुआ गोषित रुपमा अगनी समाधी लिने शहमती जनाया इनले इसको व्यापक तयारी करें उनले व्याऊ आगनी समाधी लिने शफल अनले इनले बंदी समाधी लिनेलो आले भवगुखा उने बर फ़िक वगुखा करें गरें लिने और ँले नुद Assam आपनो बिद्रोह के माध्यमबाट जल समाधी पन इनको बिद्रोह के अरको रुप्थियो रत्योगरी नेसरी इनक्रान्तिकारी सुभाप के विद्रोही मैला जिन योग साधना तपस्या ध्यान रप्रवजन का माध्यमबाट नियाइपुर्ण समाध को निर्मान वर्ना निर नगदान इनको रहे कचा